नमस्कार दोस्तों, रिसेंट में हमारा भारतीय football अपने पीक पर चल रहा है। पीक पर परफॉर्मेंस को लेकर नहीं, लेकिन कंट्रोवर्सी के मामले में इस समय हमारा indianfootball काफ़ी आगे चल रहा है। अब वो कंट्रोवर्सी चाहे भैया नेशनल टीम की हो, हमारे प्रेसिडेंट साहब की ही हो, या फिर हमारी नेशनल टीम के हेड कोच की ही क्यों ना हो, या फिर इतना ही नहीं इनके अलावा वुमेन्स लीग के अंदर की कंट्रोवर्सी क्यों ना हो, तो इस समय काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी indianfootball के अंदर चल रही हैं। और जिस हिसाब का खराब परफॉर्मेंस हमारी भारतीय टीम का पहले AFC asian cup के अंदर रहा, उसके बाद फीफा क्वालिफायर्स के अंदर रहा, अब इनके बाद ना जितने भी indianfootball के फैंस हैं ना भैया, सबकी नज़रें ना सिर्फ और सिर्फ दो टॉपिक के ऊपर टिकी हुई हैं। एक तो हमारे कोच साहब IGOR STIMAC के कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर कि भैया इनको कब फटाफट से टाटा बाय बाय किया जाएगा क्रोएशिया के लिए, और दूसरी तरफ हमारे AIFF, हमारी indianfootball के प्रेसिडेंट कल्याण चौबे जी की जॉब के ऊपर, क्योंकि भैया इनकी जॉब के ऊपर भी ना अभी अच्छा खासा खतरा मंडरा रहा है। क्योंकि भाई देखो, सबसे पहले अगर हम अपने प्रेसिडेंट कल्याण चौबे साहब के ऊपर ही बात कर लेना तो भैया इनकी जॉब ना अभी अच्छे खासे खतरे में चल रही है। क्योंकि जितनी भी पहले रिसेंट में न्यूज़ आई थी ना कि भैया इन्होंने फंड्स का मिसयूज़ किया है और जितने भी एलिगेशंस इनके ऊपर लगाए गए थे, तो भैया वहाँ से ये न्यूज़ निकल कर सामने आई थी कि Supreme Court के अंदर इनकी सुनवाई करी जाएगी। और इतना भी बोला गया था कि अभी जो करंट में हमारी indianfootball के अंदर जो एक कमेटी बनी हुई है ना, जो एक पूरी प्रेसिडेंट की टीम है, इनको हटाकर एक नई टीम अनाउंस करी जाएगी और Indian football federation का नया प्रेसिडेंट अनाउंस किया जाएगा। और इसकी हियरिंग भी आज यानी 5 अप्रैल को थी, क्योंकि आंध्र प्रदेश के football एसोसिएशन के जो हेड है ना, उन्होंने भी कहा था कि भैया मैं 110% श्योर हूँ कि कल्याण चौबे को पोजीशन से हटाया जाएगा और उनकी जगह कोई नया प्रेसिडेंट अनाउंस किया जाएगा। और उन्होंने तो इतना तक कहा था कि इनको इस बार लोकसभा की टिकट भी नहीं मिलेगी बीजेपी की तरफ से। लेकिन अब आज हुआ क्या, 5 तारीख को भैया Supreme Court में जो ये सुनवाई होनी थी उन्होंने इसको अभी पोस्टपोन कर दिया है। उन्होंने कहा अभी आज नहीं होगी, इसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे। और कब बाद में बात करेंगे इस चीज़ की डेट उन्होंने अभी तक कोई अनाउंस नहीं करी है। और अब दूसरी तरफ अगर हमारे कोच साहब IGOR STIMAC के कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर बात करते हैं ना, तो भैया इनकी कॉन्ट्रैक्ट की तो अलग ही कहानी चल रही है। मतलब पहले ये चीज़ निकल कर सामने आई थी कि फैंस की तरफ से जब Indian football federation के ऊपर लगातार प्रेशर बनाया जा रहा था कि भैया हमारे कोच साहब को सैक किया जाए, फटाफट से इनको हटाया जाए, उस समय indianfootball भी काफ़ी प्रेशर में था। उन्होंने आगे से रिप्लाई क्या किया कि भैया जब इनका कॉन्ट्रैक्ट बनाया जा रहा था ना, जब इसको रिन्यू किया जा रहा था, तो हमारी AIFF की कमेटी के अंदर नीलंजन भट्टाचार्य जी ने और शाजी प्रभाकरन जी ने, जिन्होंने इनका कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू कराया, उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कोई क्लोज ही नहीं छोड़ा कि जिसकी वजह से हम इनको बीच में से सैक कर सके, इनके कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर सके। अब इस चीज़ की वजह से IGOR STIMAC के साथ हमें फ़िलहाल कंटिन्यू करना पड़ेगा क्योंकि इसमें नीलंजन भट्टाचार्य जी और शाजी प्रभाकरन जी की गलती थी। अब उसके बाद फैंस का ऐसा गुस्सा फूटा कि उन्होंने सोचा भाई ये कैसा कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाया जिसके अंदर कोई क्लोज ही नहीं है और वो भी साफ टूर्नामेंट जीतने के बाद। तो फिर इसके बाद कहानी के अंदर एक और ट्विस्ट आया जिनका नाम लिया जा रहा था शाजी प्रभाकरन जी और नीलंजन भट्टाचार्य जी। इन दोनों ने आकर भैया डिफेंस में ये बोला कि AIFF हमारी Indian football federation जो है ना, वो इस चीज़ का बहाना बना रही है हमारे ऊपर नाम डालकर कि कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कोई ऐसा क्लोज नहीं है। लेकिन उन्होंने आगे से ये बोला कि अगर Indian football federation चाहे ना, वो अभी के अभी दो मिनट के अंदर IGOR STIMAC के कॉन्ट्रैक्ट को सैक कर सकती है, उनको अभी के अभी वापस क्रोएशिया भेज सकती है। वो बस जानकर हमारे ऊपर बात डाल रहे हैं और वो खुद ही IGOR STIMAC को सैक नहीं करना चाहते। तो भैया सोच रहे हो, एक तरफ कोई कुछ बोल रहा है, एक तरफ कोई कुछ बोल रहा है। मतलब मैं सही बता रहा हूँ, एक बार को अगर आप लोगों ना गेम ऑफ थ्रोन्स की कहानी को प्रेडिक्ट कर सकते हो, लेकिन Indian football के अंदर क्या होने वाला है ये कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, क्योंकि भैया इनकी कहानी अपने समझ से ही बाहर है। ये बस एक दूसरे के ऊपर इनकी कहानी चलती आ रही है कि इसने ऐसा करा, उसने वैसा करा, और इन चीज़ों के बीच में हमारे कोच साहब आराम से मजे ले रहे हैं कि भैया तुमने जो करना है करो, मेरा कॉन्ट्रैक्ट मेरे पास है और मैं तो यहीं रहने वाला हूँ। और अब इसके बाद आगे हुआ क्या, हमारी Indian football federation ने यह अनाउंस किया कि IGOR STIMAC हमारे कोच के साथ एक मीटिंग बिठाई जाएगी, एक वर्चुअल मीटिंग बिठाई जाएगी, जिसके अंदर ये डिसाइड किया जाएगा कि किसी तरह से, किसी तरह मतलब बीच का कोई ना कोई रास्ता निकाल के हम कैसे IGOR STIMAC को कोचिंग की पोजीशन से हटा सके। अब जैसे ही अनाउंसमेंट हुई ना, भैया फैंस इतने खुश थे, उनको लगा कि चलो फाइनली अब ये भाई साहब जाने वाले हैं यहाँ से। लेकिन जब आज मीटिंग हुई है तो भैया मीटिंग के बाद की जो रिपोर्ट्स आई है ना, उसमें ऐसा बोला गया कि भैया हमारे कोच साहब ने कहा कि जब मेरा कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू करवाया जा रहा था तब ये डिसाइड हुआ था कि इंडिया को राउंड थ्री में पहुंचाना है फीफा वर्ल्ड कप के, और अभी भी हमारे पास दो मैच है और ग्रुप के अंदर हम सेकंड पोजीशन पर हैं, तो यहाँ पर क्या चीज़ की गलती है ये चीज़ मेरे को समझ नहीं आ रही। तो अभी भी हमारे पास अच्छा मौका है और हम राउंड थ्री में जा सकते हैं और इसका पूरी टीम बेसब्री से इंतजार कर रही है। अब IGOR STIMAC ने तो भैया ये बात बोल के अपना ओपिनियन रख दिया, लेकिन हमारी Indian football federation आगे से क्या करती है कि भैया जो एक वहाँ पर टेक्निकल कमेटी थी ना, जिसको हमारे I am Vijayan साहब चला रहे थे, वो इस चीज़ के खिलाफ थे। वो चाह रहे थे कि IGOR STIMAC को सैक किया जाए। अब भैया इस बात में पता नहीं कितनी सच्चाई है या नहीं है, बोलने को तो कोई कुछ भी बोल सकता है, लेकिन आगे से हुआ क्या, हमारे जो जनरल सेक्रेटरी है ना अभी करंट के, सत्यनारायण साहब, इन्होंने भैया IGOR STIMAC को बोला है कि आपको हमारी तरफ से पूरा पूरा सपोर्ट है, अगले आने वाले दो मैचेस के अंदर जो जून में खेले जाएंगे आपको पूरे अच्छे तरीके के कैंप दिए जाएंगे, बस आपको इंडिया की टीम को राउंड थ्री में लेकर जाना है। और इससे भी बड़ी बात उन्होंने पता है आगे क्या बोली कि भैया राउंड थ्री में तो आप ले जाओगे ही ले जाओगे, लेकिन अगर आप राउंड थ्री में ले गए ना इंडिया की टीम को, जो ऐसा पहली बार होगा, आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है सीधा के सीधा दो हज़ार अट्ठाईस तक रिन्यू कर दिया जाएगा।
मतलब भाई सोच रहे हो, IGOR Stimac 2028 तक इंडिया की टीम के हेड कोच रहने वाले हैं। 2019 में ये आए थे और अगर 2028 तक ये रहते हैं तो भैया 9 साल ये इंडिया की टीम के हेड कोच बनकर रहेंगे। और जबकि ऐसा कुछ खास तो इन्होंने करा भी नहीं है कि इनको 9 साल तक के लिए कोच बनाए रखा जाए। AFC Asian cup में इतनी मतलब घटिया परफॉर्मेंस थी हमारी टीम की कि भैया अच्छा खासा मजाक बनाया गया। फीफा क्वालिफायर्स के अंदर भैया इनसे अफगानिस्तान की टीम को नहीं हराया जा रहा। अब चाहे वो 2026 के फीफा क्वालिफायर हो या फिर 2022 के फीफा क्वालिफायर हो, उसके बाद इनको बोला जा रहा है कि अगर आप हमें राउंड थ्री में लेकर जाते हो तो सीधा 2028 तक, और वो भी किस वजह से, सिर्फ एक कुवैत की टीम को हरा दिया जाए। अरे भाई कुवैत की टीम है वो, कोई जापान या साउथ कोरिया की टीम नहीं है कि जिनको हराने के बाद आप उन्हें सीधा 2028 तक का कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हो। और सोच रहे हो 2027 का AFC Asian cup भी है बीच में। <laughs> तो भैया ये तो सुनकर ही मेरे को थोड़ा सा डर लगने लग गया कि IGOR Stimac अगर जितवा देते हैं तो 2028 तक रहेंगे। अब आपको क्या लगता है इंडिया को ये मैच जीतना चाहिए या फिर हार जाना चाहिए ताकि किसी तरह IGOR Stimac निकले यहाँ से, वो आप कमेंट में बता सकते हो। अब इन बातों के अलावा मैं आप लोगों को एक छोटी सी चीज़ जल्दी से जल्दी बताना चाहता हूँ कि भैया हमारी Indian football federation ने ना IGOR Stimac को ये बोला कि अगर इस टाइम पर हम IGOR Stimac को हटाते हैं ना तो टीम का बैलेंस बिगड़ जाएगा, टीम को आगे आने वाले मैचेस के अंदर दिक्कत हो सकती है और ये हमारा गोल्डन चांस है राउंड थ्री में जाने के लिए। अब भैया सोचो अभी उस मैच में ना कम से कम दो महीने पड़े हैं, यानी सत्तर दिन के आसपास है अभी उस मैच में, और तभी ऐसी बातें कर रहे हैं। अगर मैं आपको अभी एग्जांपल दूँ ना, मैं ये चीज़ शायद से पहले भी बता चुका हूँ भैया, थाईलैंड की टीम अभी 2000 ये जो अभी पिछला AFC Asian cup गया है ना 2024 वाला, इसको स्टार्ट होने से सिर्फ और सिर्फ एक महीने पहले उन्होंने भैया अपना कोच चेंज करा और जापान से लेकर आए, मतलब सैक कर दिया उन्होंने एक महीने पहले, और उसके बावजूद वो टीम फिर राउंड ऑफ 16 तक गई है और क्या ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई। राउंड ऑफ 16 शायद क्वार्टर फाइनल तक गई थी, लेकिन भैया बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस थी थाईलैंड की टीम की इस AFC Asian cup के अंदर। और सेम थाईलैंड की टीम ने 2019 में जिनको हमने 4-1 से मतलब धज्जियाँ उड़ा दी थी, उस मैच को हारते उन्होंने अपने बीच में ही कोच सैक कर दिया, और उसके बावजूद इंडिया की टीम क्वालिफाई नहीं करी राउंड ऑफ 16 में, थाईलैंड की टीम क्वालिफाई कर गई। सोच रहे हो फर्क कितना है फेडरेशन फेडरेशन में कि हमारे वाले ये सोचकर डर रहे हैं कि टीम का बैलेंस ना बिगड़ जाए और वहां पर फटाक से सैक माना जा रहा है। इवन अभी जो AFC Asian cup हुआ वहां पर ओमान की टीम ग्रुप स्टेज से बाहर हुई, ग्रुप स्टेज से बाहर होते भैया उन्होंने अपने कोच को टाटा बाय बाय कर दिया कि जाओ बहुत हो गया आपका। और इवन इसके अलावा मैं आप लोगों को अभी एक और एग्जाम्पल बताऊँ ना, तो भैया अभी रिसेंट में जब एफकॉन कप हुआ था ना अफ्रीका वाला, वहां पर जो टीम एफकॉन कप जीती आइवरी डी कोस्ट, वो भैया स्टार्टिंग के मैच हारने के बाद ही उन्होंने अपने कोच को सैक कर दिया। और हुआ क्या रिजल्ट में, कोच सैक करके जब नए कोच को लेकर आए ना भैया एफकॉन कप के टूर्नामेंट का खिताब ही उन्होंने अपने नाम कर लिया। अब सोच रहे हो यहाँ से कितना फ़र्क है हमारे फेडरेशन और बाकी फेडरेशंस के बीच। तो भैया यही वो सब चीज़ें हैं जो अभी फिलहाल हमारे Indian football के अंदर चल रही हैं, और यही वो अपडेट थी हमारे कोच साहब IGOR Stimac के कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर <laughs> जिसको 2028 तक करने के लिए कहा जा रहा है। तो खैर दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों को क्या लगता है कि इंडिया को कुवैत के साथ मैच जीतना चाहिए या फिर हार जाना चाहिए ताकि कोच साहब को वापस भेजा जाए, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे की वीडियोस आप लोगों के पास आती रहे। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में अगली कहानी के साथ। जय हिंद।